हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ बहुत ही काम की वीडियो। सेफ्टी पिन को लहसुन में हमें क्यों लगाना है और साथ ही साथ नारियल तेल को कॉटन पे क्यों डालना है, इन सारे ही टिप को इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। इनको इस्तेमाल करके आप काफ़ी सारी बचत भी कर सकते हैं।
अगर आपको आज का वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो अपने फैमिली दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन टिप्स को यूज़ कर पाएँ। और चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो भी शुरू कर लेते हैं।
आज का पहला टिप बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। देखिए, इस तरह के कैरी बैग जो होते हैं हम सभी के घर में होते हैं। मार्केट से कुछ भी कपड़े वगैरह लेकर आते हैं तो ये कैरी बैग हमें मिलता है। अब इस कैरी बैग का कोई भी यूज़ नहीं लगता है तो इसको हम उठा के फेंक दिया करते हैं। लेकिन इसका भी मैं आपको बहुत ही बढ़िया सा यूज़ बताऊंगी जो आपके काफ़ी सारे पैसे की बचत करेगा। तो इसके लिए देखिए हमें क्या करना है, इसकी थोड़ी सी पतली स्ट्रिप को हमें काटना है या फिर आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको काट सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो स्ट्रिप ली हैं, मैं इसको ऑलरेडी बना के रखी हूँ और आपको दिखाने के लिए यहाँ पर मैंने दो ही स्ट्रिप को ले लिया है। इस तरह से देखिए इसको फोल्ड कर देना है और उसके बाद इसको हमें सर्कल में कट कर लेना है। इससे क्या होगा, जितनी भी इसकी लेयर हैं वो अलग-अलग हो जाएंगी और एक साथ हम सारे ही सर्कल को एक ही शेप में काट पाएंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। अब आप कोई भी खाली डिब्बी ले लीजिए। यहाँ पर मैंने क्रीम का डिब्बी ले लिया है, अच्छे से क्लीन है। उसके बाद हमें लेना है नारियल तेल। अब देखिए नारियल तेल हम सभी के पास होता है। अब इस नारियल तेल को हमें इन कॉटन के पैड पर डाल देना है। ये हमारा बहुत ही बढ़िया सा makeup remover पैड बनके तैयार हो जाता है। इस तरह का अगर हम मार्केट से ख़रीदते हैं ना तो हमें काफ़ी ज़्यादा महंगा मिलता है। मतलब कुछ ना कुछ तो पैसे हमारे खर्च होते ही हैं और हम सभी लेडीज़ को makeup remover की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि हम काजल, लिपस्टिक वगैरह का इस्तेमाल तो करते ही हैं। अब इसको रिमूव करने के लिए जो हम makeup remover पैड लेते हैं उसमें हमारा पैसा खर्च होता है, तो क्यों ना इस तरह से घरेलू जुगाड़ से हम पैसे की बचत कर पाएँ और अपने काम को भी आसान कर पाएँ। इससे हमारा डबल बेनिफिट होता है, एक तो जो वेस्ट चीज़ है उसका यूज़ भी हो जाता है और पैसे की भी बचत हो जाती है। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिपस्टिक लगा लिया है। उसके बाद मैं आपको रिमूव करके भी दिखाऊंगी, बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाता है। यहाँ पर मैंने एक पैड ले लिया है और इस तरह से इसको रब करना है। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही ऑयल है इसलिए ज़्यादा फैला सा नज़र आ रहा है, लेकिन जब अच्छे से ये पैड एब्जॉर्ब कर लेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से इससे makeup रिमूव हो जाता है। आप देख ही सकते हैं। तो पैसे की बचत करने का बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है। अगर आपको ये पसंद आया है तो वीडियो को अपने फैमिली दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस तरह से अपने पैसे की बचत कर पाएँ और अपने काम को भी आसान कर पाएँ। अगला ट्रिक भी हमारा बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। देखिए जब भी हम घी बनाते हैं उसके बाद इस तरह का जो इसका खुरचन होता है काफ़ी सारा बच जाता है। अब इस खुरचन को हम क्या करते हैं, ऐसे ही उठा के फेंक देते हैं या फिर कुछ लोग इससे मिठाई वगैरह बना लेते हैं, तब तो ये यूज़ हो जाता है, लेकिन जो लोग फेंक देते हैं ये टिप उनके बहुत काम आएगा। इसमें काफ़ी सारा घी बच जाता है जो कि ऐसे निकलता नहीं है। तो आपको क्या करना है, इसमें पानी डाल देना है। पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है, अच्छे से हमें मिक्स कर देना है और उसके बाद इसको हमें उबालना है। उबालने से क्या होगा, जितना भी इसमें घी होगा वो निकल के बाहर आ जाएगा इस खुरचन से और ये खुरचन ऐसे ही वेस्ट बच जाएगा। अब आप इसको उठा के फेंक भी सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको रख दिया है, गैस की फ्लेम ऑन करके अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हमें इसे एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो इससे क्या होगा, जितना भी इसका घी होगा वो निकल जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें से हम घी कैसे निकालेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो इसको पहले हमें अच्छे से ठंडा करना है, उसके बाद ही इसको यूज़ करना है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए ठंडा हो चुका है, जितना भी घी है ऊपर के साइड आ चुका है। इसको हमें रखना है अपने फ्रिज में। इस तरह से देखिए एक से दो घंटे के लिए आप इसको रख दीजिए या फिर उतनी देर के लिए रखना है जितनी देर में इसके ऊपर घी की परत जम जाए। इससे क्या होगा, जितना भी घी होगा ऊपर के साइड जम जाएगा, निकालना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए तीन घंटे हो चुके हैं और घी बहुत अच्छे तरीके से जम चुका है। आप देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा घी इसमें निकला हुआ है। अगर हम इसको ऐसे ही फेंक देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज हो जाता है। लेकिन जब भी आप घी बनाएं इस प्रोसेस को ज़रूर करें और आप देखेंगे जो बचा खुचा इसमें घी है वो भी निकल जाएगा। तो यहाँ पर जितना खुरचन था उसमें आप देख ही सकते हैं कितना सारा घी ऊपर के साइड आ चुका है। और अगर आप चाहें तो इसको ज़्यादा देर के लिए जमाने भी रख सकते हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा ये कड़क जम जाएगा। लेकिन मैंने इसको ऐसे ही निकाल लिया है और आप देख ही सकते हैं कितना सारा घी है। अब इस घी को हमें ऐसे ही इस्तेमाल नहीं करना है, इसको वापस से हमें गैस की फ्लेम को ऑन करके पका लेना है। इस तरह से आप देखेंगे कि जो चीज़ हम ऐसे ही फेंक दिया करते थे उसमें भी देखिए कितना ज़्यादा घी निकल जाता है। तो क्यों ना इस तरह से हम छोटे-छोटे टिप्स को यूज़ करें और अपने काम को आसान करें और काफ़ी सारी बचत भी कर पाएँ। आई होप आपको ये ट्रिक भी पसंद आया होगा। अगला ट्रिक है हमारा नेल पेंट को लेकर। तो देखिए नेल पेंट का इस्तेमाल हम सभी लेडीज़ करती हैं। अब जब कभी हमें शादी पार्टी में जाना होता है तो हम क्या करते हैं, इस नेल पेंट से हम अपने नेल्स पर nail art करते हैं। लेकिन जिनको nail art करना नहीं आता है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक आपको बताऊंगी। आपको लेना है इस तरह की टिकटॉक पिन।
अब इस पिन को हमें अपने नेल्स पर इस तरह से देखिए लगा लेना है। उसके बाद हमें ऊपर से नेल पेंट को लगाना है। इससे क्या होगा, नेल पेंट बिल्कुल भी इधर उधर फैलेगा नहीं और एक परफेक्ट शेप में हमारा nail art बनके तैयार हो चुका है। मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए दिखाया है। आप इसी तरह से नीचे के साइड दूसरा नेल पेंट और ऊपर के साइड दूसरा नेल पेंट लगाकर बहुत अच्छे तरीके से nail art कर सकते हैं। जिनको बिल्कुल भी nail art करना नहीं आता है वो भी इस तरह से कर पाएंगे। I hope आपको ये वाला ट्रिक भी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए अगला ट्रिक भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने लहसुन ले लिया है। अब लहसुन का इस्तेमाल हम सभी लोग अपने किचन में डेली ही करते हैं, सुबह शाम। अब जब भी हमें इसे छीलना होता है ना, तो इसकी कलियों को हम अलग करते हैं और उसके बाद डायरेक्ट इस तरह से अपने नाखून की मदद से इसको छीलना शुरू कर देते हैं। इससे क्या होता है, एक तो टाइम बहुत ज़्यादा लगता है और दूसरा कभी-कभी जो लहसुन होता है इसका ऊपर वाला पार्ट काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, वो हमारे नेल्स में लग जाता है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगता है। तो इसको छीलने का मैं आपको बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक बताऊंगी जिससे हमारे नेल्स में बिल्कुल भी नहीं लगेगा और हम लहसुन को बहुत ही अच्छे तरीके से छील भी पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सेफ्टी पिन ले लिए हैं। अब इन सेफ्टी पिन की मदद से हम बहुत ही आसान तरीके से लहसुन को छील पाएंगे। इससे हमारा टाइम का भी बचत होता है और काम भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। अब देखिए जो सेफ्टी पिन का पीछे वाला गोल वाला पार्ट होता है ना, इसको हमें लहसुन के ऊपर वाले पार्ट में फंसा देना है। इससे क्या होगा, जो ऊपरी पार्ट है इसका टूट जाएगा और इसका छिलका बहुत ही आसान तरीके से निकल जाता है। देखिए मैंने आपको छील के भी दिखाया है। इसी तरह से आपको वापस से इसमें डालना है इस तरह से देखिए, और कितना आसान तरीके से पूरा ही कली का लहसुन का छिलका जो है निकल जाता है। I hope आपको ये वाला ट्रिक भी पसंद आया होगा। और सेफ्टी पिन तो हम सभी लेडीज़ के पास होता है, तो आप इसको ईजिली तरह से यूज़ कर पाएंगे। आइडिया पसंद आया है तो एक लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। लहसुन को स्टोर करने का तरीका अगर आपको देखना है तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। मैंने डिटेल में बताया हुआ है कि लहसुन को कितने तरीकों से स्टोर कर सकते हैं। अगला ट्रिक है हमारा इस तरह की मॉर्टिन को लेकर। तो देखिए ये जो मॉर्टिन होती है हम सभी लोग मच्छर भगाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कभी-कभी इसका छोटा सा पार्ट टूट जाता है, इसको हम यूज़ नहीं कर पाते हैं क्योंकि इसका चक्री जो होता है इसको हम स्टैंड में फंसाकर यूज़ कर लेते हैं, लेकिन इस छोटे से पार्ट को हम ऐसे ही पड़ा रहने देते हैं। तो इसको इस्तेमाल करने का बढ़िया सा ट्रिक है, आपको लेना है क्लोथ क्लिप, जो कि हम कपड़ों सुखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं।
अब इसको हमें नीचे के साइड इस तरह से देखिए लगा देना है। ये हमारा आर्टिफिशियल स्टैंड बनके तैयार हो चुका है। इसमें आप छोटे से छोटा टुकड़ा भी जला सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है यहाँ पर जो क्लोथ पिन है ना, ये स्टील का होना चाहिए, प्लास्टिक का क्लोथ पिन आपको नहीं लेना है। इस तरह से हमारा काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है और जिस चीज़ को हम यूज़ नहीं कर पाते हैं ना, वो भी हम यूज़ कर लेते हैं। इसको आप एक जगह से दूसरी जगह उठाकर भी रख सकते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। कौन सा टिप आपको सबसे अच्छा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो का लिंक एंड स्क्रीन में है, आप वहां से देख सकते हैं। Bye friends.